आज के इस video में मैं आप सभी को बताने वाला हूं umang app download kaise karen। दोस्तों अगर आप भी उमंग एप्लीकेशन को download करना चाहते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि उमंग एप्लीकेशन एक सरकारी एप्लीकेशन है और आप इसे कहां से download कीजिएगा और कैसे install कीजिएगा, सारा प्रोसेस इस video में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। umang app को download करना काफ़ी आसान है, चलिए बताता हूँ आप कहाँ से download कीजिएगा। तो umang app को download करने के लिए सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर में आ जाइए, यानी प्ले स्टोर जो है आपके अपने ही मोबाइल के अंदर मिल जाएगा। हर किसी फ़ोन में जो है आपको प्ले स्टोर मिल जाएगा। तो आप उस प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च करना है U M A N G. U M A N G आप सर्च कीजिएगा तो आपके सामने उमंग एप्लीकेशन जो है वो देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस उमंग एप्लीकेशन को आपको जो है यहाँ पे क्लिक करना है और एक इंस्टॉल का बटन दिखाई देगा। तो आपको इस इंस्टॉल वाले बटन पे सीधा क्लिक कर देना है। आप इसका रेटिंग देख सकते हैं, यहाँ पर 4 के रेटिंग है इसका। इसी प्रकार से यहाँ पे अड़तीस एम बी का ये download है और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं 5 करोड़ प्लस जो है लोग इसे install किए हुए हैं, यानी download किए हुए हैं। इसी प्रकार से अगर आप इस फीचर की बात करते हैं तो आप यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं और ये एक सरकारी ऐप है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे download करते हैं। इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करते हैं। इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करते ही आपका जो उमंग एप्लीकेशन है वो यहाँ पर download होने के लिए रेडी हो जाएगा। एक चीज़ याद रखिएगा दोस्तों कि आपका जो इंटरनेट है वो अच्छे से काम करे ताकि आपका जो ये एप्लीकेशन है वो काफ़ी अच्छे से जो है download हो जाए। तो चलिए अब इसे हम download होने देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो उमंग एप्लीकेशन है वो यहाँ पर download भी हो गया, अब install होने के लिए रेडी हो गया है। दोस्तों किसी किसी फ़ोन में जो है प्रोसेसर कम होता है, इसके कारण यहाँ पे install लेने में काफ़ी टाइम लगता है। तो अगर आपका जो है फ़ोन थोड़ा अच्छा है, प्रोसेसर अच्छा है, तो आपके फ़ोन में जो है बहुत ही जल्दी जो है ये एप्लीकेशन install हो जाएगा। install भी हो गया हमारा। अब हम इसे यहाँ से कट करते हैं, आप चाहे तो यहाँ से भी जो है इसको ओपन कर सकते हैं। इसके बाद अब आप देखिएगा तो यहाँ पर मेरा उमंग एप्लीकेशन आ गया है। इसको आप ओपन कर ले और ओपन करने के बाद अब आप इसमें आईडी अपना बना लीजिए। आईडी बनाने के बाद अब इसमें जो है आप बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। इस प्रकार से उमंग एप्लीकेशन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं और download कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।